बात अब करेंगे Agra-Lucknow Expressway की, जिसका लोकार्पण आज होगा और मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav ने अपने dream project Agra-Lucknow Expressway उद्घाटन की भव्य तैयारी कर ली है। इसके जरिए Akhilesh Yadav अपने पिता और सपा अध्यक्ष मुलायम सिंह यादव को जन्मदिन का तोहफा भी देंगे। उद्घाटन समारोह के मौके पर भारतीय वायुसेना के आठ लड़ाकू विमान expressway पर उतरेंगे और सड़क की मजबूती को परखेंगे। उद्घाटन समारोह लखनऊ में पचहत्तर किलोमीटर दूर Unnao जिले के बांगरमऊ इलाके में आयोजित हो रहा है। इस expressway को बाईस महीने के रिकॉर्ड समय में तैयार किया गया। इसके जरिए आगरा लखनऊ के बीच की करीब तीन सौ किलोमीटर की दूरी महज साढ़े तीन घंटे में पूरी होगी और दिल्ली से लखनऊ सिर्फ छह घंटे में पहुंचना संभव होगा। Agra-Lucknow Expressway देश का सबसे लंबा expressway है और इस मौके पर सपा अध्यक्ष मुलायम सिंह यादव, यूपी सरकार के कई मंत्री और बड़े नेता मौजूद रहेंगे। तो Agra-Lucknow Expressway का आज लोकार्पण होगा और आपको बता दें कि आज मुलायम सिंह यादव को तोहफा देने की ये जो कवायद है वो मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav की तरफ से की जा रही है। एक dream प्रोजेक्ट है Akhilesh Yadav का और वो तोहफे के तौर पर अपने पिता यानी कि सपा अध्यक्ष मुलायम सिंह यादव को इसे देंगे। उद्घाटन समारोह के मौके पर भारतीय वायुसेना के जो आठ लड़ाकू विमान हैं वो expressway पर उतरेंगे और सड़क की मजबूती को परखेंगे। उद्घाटन समारोह लखनऊ से पचहत्तर किलोमीटर दूर Unnao जिले के बांगरमऊ इलाके में आयोजित किया जा रहा है और इस expressway को बाईस महीने के रिकॉर्ड समय में तैयार किया गया है। और इसके जरिए आपको बता दें कि आगरा लखनऊ के बीच की जो दूरी है तीन सौ किलोमीटर की, उसे महज साढ़े तीन घंटे में ही पूरा किया जा सकेगा। दिल्ली से लखनऊ सिर्फ छह घंटे में पहुंचना संभव होगा। Agra-Lucknow Expressway देश का सबसे लंबा expressway है और इस मौके पर सपा अध्यक्ष मुलायम सिंह यादव, यूपी सरकार के कई मंत्री और बड़े नेता जो हैं वो मौजूद रहेंगे।